Good morning student. Today I will discuss about the pH values. pH value is very important for our competitive exam, either academic exam. जैसा कि आप सभी जानते हैं pH value हमारे किसी भी प्रकार के एग्जाम्स में, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो चाहे वो एकेडमिक एग्जाम हो, सब में एक अहम रोल अदा करता है। तो हम चर्चा कर लेते हैं pH value. pH value होता क्या है? pH means होता है power of hydrogen, power of hydrogen. Okay guys, क्या होता है pH? pH means होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन एटम। तो हम यहाँ बात कर लेते हैं जल के pH value की। जल का pH मान होता है सात, चूँकि जल एक उदासीन माना जाता है और इसलिए जल का pH मान सात होता है। यदि कोई भी ऑब्जेक्ट की वैल्यू या किसी भी लिक्विड की वैल्यू, किसी भी विलयन की वैल्यू सात से कम है तो वो अम्लीय कही जाती है, सात से ज़्यादा है तो क्षारीय कही जाती है। यदि pH रेंज की बात की जाए तो pH रेंज कहाँ तक होता है? ज़ीरो टू फोर्टीन, ज़ीरो से लेकर के चौदह तक pH रेंज माना जाता है। यदि किसी विलयन का pH मान सात है तो उसे उदासीन माना जाता है। क्या माना जाता है? उदासीन। यदि कोई भी वैल्यू, अ, किसी भी विलयन की pH value zero के नियरेस्ट है तो उसे प्रबल अम्ल बोलते हैं, कंसंट्रेट एसिड बोलते हैं। ओके गाइज, और, अ, यदि किसी भी विलयन का pH value फोर्टीन के नियर है तो उसे प्रबल क्षार बोलते हैं, आइदर कंसंट्रेट बेसिस बोलते हैं। ओके, I hope समझ में आ गया होगा। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट है, जैसे जल का pH मान हम लोग ने देखा कि सात होता है, जल एक उदासीन विलयन है। दूध का pH मान क्या होता है? दूध का pH मान छः दशमलव चार होता है। यदि बात की जाए सिरके की, सिरके का pH मान जो होता है वो तीन होता है, सिरके का pH मान तीन होता है। रक्त का, मानव के रक्त का बात की जाए तो मानव का रक्त एक क्षारीय विलयन है जो कि सात से ज़्यादा है, सेवन पॉइंट फोर होता है, इसलिए इसको क्या कहेंगे? क्षारीय है, जो कि दुर्बल क्षार है। ओके गाइज, I hope समझ में आ रहा होगा। अगर नींबू के रस की बात की जाए तो नींबू के रस की बात, नींबू के रस का pH मान जो होता है वो टू पॉइंट फोर होता है, और वहीं पे N A C L sodium chloride की बात की जाए तो उसका pH मान सात होता है। ठीक है, अब ये देख लेते हैं pH value का जो pH पैमाना है जीरो टू फोर्टीन, इसको किसने दिया था, किसने इसका पता लगाया? तो सोरेनसन, सोरेनसन जी ने इसका पता लगाया था pH पैमाने की। pH पैमाने का पता किसने लगाया था? सोरेनसन ने। सो गाइज नेक्स्ट है अम्लीय घोल का pH मान। अम्लीय घोल का pH मान कितना होता है? अम्लीय घोल का pH मान सात होता है, जैसे कि अभी मैंने बताया था। यदि किसी भी विलयन का pH value zero के नियरेस्ट है, जीरो से सेवन के बीच में है, तो उसे कहते हैं हम अम्लीय, एसिडिक बोलते हैं, एसिडिक नेचर का है। यदि seven plus seven to fourteen के बीच में है तो इस टाइप के विलयन को बोलते हैं क्षारीय विलयन। सो गाइज यदि अम्लीय घोल की बात की जाएगी तो ज़ीरो टू सेवन होगा और क्षारीय घोल की बात की जाएगी तो सेवन टू फोर्टीन होगा। यदि उदासीन की बात कर ली जाए तो जो कॉमन होता है दोनों में सात कॉमन है, तो सात हमारा क्या होगा, उदासीन विलयन का pH मान होगा। जैसा कि नेक्स्ट पूछा भी गया है उदासीन घोल का pH मान कितना होता है, तो उदासीन घोल का pH मान सात होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अगर शराब की, शराब के pH value की बात की जाए तो शराब का pH मान जो होता है वो 3.5 के नियर अबाउट होता है। 3.5 शराब के, शराब that means alcohol का pH मान 3.5 होता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ह्यूमन यूरिन की, मानव मूत्र की बात कर लें तो मानव मूत्र के pH value जो होती है वो डिफर करती है, उसमें कितना कार्बोहाइड्रेट है, कितना शर्करा है, इन सब के चीज़ों पे डिपेंड करता है। तो मानव मूत्र के pH value जो होती है 4.8 टू 8.4 तक होती है। ओके गाइस, 4.8 टू 8.4 तक मानव मूत्र that means urine, human urine की pH value होती है। यदि हम समुद्री वाटर की बात करें, समुद्री जल की बात करें, ओशन वाटर की pH value जो होती है वो 8.1 होती है, जो कि ये क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। कैसा होता है गाइस? क्षारीय प्रवृत्ति का होता है जो समुद्री जल होता है हमारा। यदि टीयर्स की बात की जाए, ह्यूमन टीयर की, मनुष्य के आंसुओं की बात की जाए तो उसका pH मान सात होता है, जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ही बार पूछा गया है। इसका और रक्त का, ब्लड का, किसका? B L double O D. Human blood की, ब्लड का सर्वाधिक पूछा गया है और आंसू का। सलाइवा का भी पूछा गया है। मानव लार के pH value जो होती है 6.5 टू 7.5 तक होती है। I hope समझ में आया होगा। यदि फ्रेंड्स आपको समझ में आया तो अपने फ्रेंड्स के साथ अवश्य शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छे तथ्यों के साथ। ओके गाइज, तब तक के लिए धन्यवाद।